हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं NIOS class ten data entry operation subject जिसका कोड 229 है। इसके सॉल्व प्रैक्टिकल के बारे में आज की वीडियो हमारी इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए होने वाली है। और अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो don't forget to like, comment, share and subscribe our H K N I S information channel. हमारे चैनल पे आप लोगों को जितने भी NIOS से रिलेटेड latest updates है, स्टडी मटेरियल है, आप लोगों को मिल जाते हैं। अगर सब्सक्राइब करके रखते हो आप लोग तो आप लोगों को हमारी जब भी वीडियोस आती है तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाता है। अब अगर आप लोग अपना एग्ज़ाम अप्रैल सेशन में दोगे या फिर अक्टूबर सेशन में दोगे या फिर आप ऑन डिमांड एग्ज़ाम के लिए आप प्रिपेयर हो रहे हो, ठीक है, तो भी आप ये प्रैक्टिकल बना सकते हो, क्योंकि ऑन डिमांड वाले बच्चों के लिए और पब्लिक एग्जामिनेशन वाले बच्चों के लिए प्रैक्टिकल सेम होता है, ठीक है। और जो आपका दूसरा डाउट है कि मैम हमारा प्रैक्टिकल क्या पर ईयर चेंज होते हैं, नहीं, जब तक आपका सिलेबस चेंज नहीं होता है तब तक आपके प्रैक्टिकल भी चेंज नहीं होते। तो आप जब भी अपना NIOS में एग्ज़ाम दोगे तो हमारी वीडियो से आप लोग अपने प्रैक्टिकल बना सकते हो, गारंटेड है, फुल मार्क्स आएंगे, ठीक है। और बहुत सारे बच्चों का जो डाउट है कि मैम प्रैक्टिकल कितने मार्क्स का है, डाटा एंट्री का कितने मार्क्स हमें लाने हैं, सिक्सटी मार्क्स का आपका डेटा एंट्री का प्रैक्टिकल है, थर्टी थ्री परसेंट आपको लाने हैं, तब जाकर क्या आप अपने प्रैक्टिकल में पास होते हो, ठीक है। तो थर्टी थ्री परसेंट कितने हुए, तो ट्वेंटी मार्क्स आपको लाने हैं, तब जाकर के आप अपने प्रैक्टिकल में पास हो जाते हो, ठीक है। अब जो दूसरा और डाउट है कि मैम किस तरीके की फाइल्स हमें यूज़ करनी है अपने प्रैक्टिकल के लिए, दो तरीके की फाइल्स आपको आपके स्टेशनरी शॉप पे मिल जाती है, ठीक है। एक लूज शीट वाली प्रैक्टिकल, दूसरी आपकी नोटबुक मिलती है प्रैक्टिकल की, ठीक है, जिसमें आपका वन साइड जो है वाइट पेज रहता है, वन साइड आपके लाइनिंग वाले पेजेस रहते हैं। वाइट साइड वाले पेजेस पे आपको पिक पेस्ट करनी है, लाइनिंग वाले पेजेस पे आप लोगों को लिखना रहता है, ठीक है। और जो दूसरा स्टार्टिंग आप लोग कहाँ से करोगे, सर्टिफिकेट से लिखना स्टार्ट आप लोग करोगे, ठीक है। बोल्ट वाली चीज़ें आप लोग जो है ब्लैक पेन यूज़ करना, ठीक है। विदाउट बोल्ट वाली चीज़ों के लिए आप लोग ब्लू पेन यूज़ करेंगे, इस बात का ध्यान रखें, ठीक है। और दूसरी बात जो है रेड पेन का यूज़ गलती से भी आप लोग ना करें, नहीं तो जो है टीचर्स आपकी फ़ाइल को चेक नहीं करेंगे, ठीक है, और आपको मार्क्स भी नहीं मिलेंगे। तो रेड पेन गलती से भी यूज़ नहीं करना है आप लोगों को, ठीक है। अब जैसे कि एक्नॉलेजमेंट है, ये भी बोल्ट करके लिखा है, तो इसे भी आप लोग ब्लैक पेन से लिखोगे, विदाउट बोल्ट वाली चीज़ें ब्लू पेन से आपको लिखनी है। रेड पेन गलती से भी यूज़ नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट जो है आप लोगों को इंडेक्स पेज ज़रूर से बनाना है। अगर आप इन सारी चीज़ों को प्रॉपरली बनाते हो तो टीचर्स आपके मार्क्स काफ़ी अच्छे देते हैं, क्योंकि टीचर्स को ये लगता है कि नहीं आपकी जो प्रेजेंटेशन है वो बहुत अच्छे तरीके से आपने लिखा है, ठीक है, तो आपके मार्क्स अच्छे मिलते हैं। यहाँ पे टोटल जो है मैं आप लोगों को टेन प्रैक्टिकल दूंगी, जो कि आप लोगों को इनफ रहता है, इतना ही लिखना है, इससे ज़्यादा लिखने की नीड आपको नहीं होती है, ठीक है। सेम एज it is आपको कॉपी करना है अपनी प्रैक्टिकल फाइल में, ठीक है। जितनी भी चीज़ें हैं ये आप अच्छे तरीके से लिखना, ठीक है। सर्टिफिकेट एक्नॉलेजमेंट अलग अलग पेजेस पे आपको लिखना है, इंडेक्स भी अलग पेज पे बनाना है। ये ना हो कि आप लोग सोचो कि नहीं यहाँ पे इतना पेजेस बच गया तो इसी पेज पे लिख देते, तो ऐसी गलती करोगे तो आपको मार्क्स सही नहीं मिलेंगे, ठीक है। दूसरा जो है प्रैक्टिकल नंबर वन, यहाँ पे भी जो चीज़ें आपको बोल्ट करके दी गई हैं ये सारी चीज़ें आप लोग ब्लैक पेन से लिखोगे। विदाउट बोल्ट वाली जो चीज़ें लिखी हैं ये आप लोग ब्लू पेन से लिखोगे। ये बात मैंने इसलिए हर जगह पे बोल रही हूँ क्योंकि आप लोग जब प्रैक्टिकल बनाते हो तो इस चीज़ का ध्यान जो है भूल जाते हो आप लोग, जिसकी वजह से गलतियाँ होती हैं और आपकी प्रैक्टिकल की जो फाइल है अच्छे तरीके से नहीं बनती, ठीक है। जितनी अच्छी तरीके से आप लोग बनाओगे उतने अच्छे मार्क्स आएंगे। इसका स्क्रीनशॉट लो आप लोग जल्दी से, प्रिंट आउट निकलवाने में आपको दिक्कत नहीं होगी। ये जो पिक्स हैं ये आप लोग वाइट साइड वाले पेजेस पे जो है पेस्ट करोगे, ठीक है। लाइनिंग वाले पेजेस पे सिर्फ आपको लिखना है, ठीक है। जितनी पिक्स आएंगी सबको स्क्रीनशॉट लेते चलो आप लोग, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि प्रैक्टिकल टू है, ठीक है, इसको भी जैसे कि बोल्ट करके चीज़ें लिखी हैं तो आप लोगों को ब्लैक पेन से लिखना है, विदाउट बोल्ट वाली चीज़ें ब्लू पेन से लिखनी है। दूसरा जो डाउट होता है बच्चों के मन में, मैम हमारे प्रैक्टिकल के मार्क्स किस तरीके से मिलते हैं, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल फिफ्टी परसेंट जो आपका मार्क्स मिलता है वो फॉर्मेटिव का होता है। अब आपके मन में डाउट जाएगा कि मैम फॉर्मेटिव क्या है, तो आप जो फाइव पीसीपी क्लासेस अटेंड करते हो इसके आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। तो ये क्लासेस आप लोगों को मैंडेटरी रहती हैं, ठीक है, आपके स्टडी सेंटर पे होती हैं, तो आप लोग ये क्लासेस उनसे कांटेक्ट करके ज़रूर से लें। अगर नहीं होती हैं बोल रहे हैं तो आपको टेंशन नहीं लेनी, इसके जो मार्क्स हैं वो खुद ब खुद टीचर ऐड करेंगे, ठीक है। दूसरे फिफ्टी परसेंट जो मार्क्स हैं आपको कैसे मिलते हैं वो आपके सबमेटिव के होते हैं, ठीक है। जो आप ये प्रैक्टिकल बना के लेके जाते हो आपके एग्जाम वाली जो डेट रहती है उस दिन, तो आपको ये फाइल सबमिट करनी होती है। देन वहाँ पे आप लोगों का वाइवा एग्ज़ाम होता है या फिर आपको रिटर्न में दो चार क्वेश्चन लिखने के लिए देते हैं, इतना ही होता है जिसके आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपको मिलते हैं, ठीक है। तो चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। I hope कि आपका जो ये डाउट रहता है ये डाउट मैंने इस वीडियो में पूरा क्लियर कर दिया। अगर फिर भी कोई डाउट अगर आपके मन में है तो आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, उसके ऊपर भी हम लोग वीडियो बना देंगे जिससे से आपका जो डाउट है वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ये पिक भी स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग, वाइट साइड वाले पेज पे इसे आप लोगों को पेस्ट करना है, ठीक है। ऑब्जर्वेशन वगैरह जो है ये सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन है। जिस तरीके से यहाँ पे टेबल बनाया है इसी तरीके से आपको भी टेबल बना करके लिखना है, ठीक है। बोल्ट वाली चीज़ें ब्लैक पेन से, विदाउट बोल्ट वाली चीज़ें आपको ब्लू पेन यूज़ करना है, ठीक है। ऐसी और भी वीडियोस जो है आप लोगों को हमारे चैनल पर मिलती रहेगी, जिससे कि आप लोग हमेशा अपनी स्टडी प्रिपरेशन को अच्छे तरीके से कर पाओगे। यहाँ पे प्रैक्टिकल नंबर थ्री, जैसे कि बोल्ट करके लिखी हैं चीज़ें तो आपको ब्लैक पेन यूज़ करना है, विदाउट बोल्ट वाली चीज़ें आपको ब्लू पेन से लिखनी है, इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। तो चलिए आइए इसका भी स्क्रीनशॉट आप लोग जल्दी जल्दी ले लो, ठीक है।
जिससे कि आप लोगों को प्रिंट आउट निकलवाने में दिक्कत नहीं होगी। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। अगर आप लोग पीडीएफ लेते हो तो आप लोगों को ये पिक वहाँ पे वैसे ही मिल जाती है, आपको इतनी परेशान होने की नीड तब नहीं होती है, ठीक है। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से आप लोग, ठीक है। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे प्रैक्टिकल्स आप लोगों के लिए अभी आ रही हैं, ठीक है। प्रैक्टिकल फोर है ये, ठीक है। अब चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। जितने भी प्रैक्टिकल्स हैं आप लोगों को हमारे चैनल पे प्रॉपर तरीके से दी जाती हैं, जिससे कि आप लोगों के मार्क्स जो हैं अच्छे आएँ। बहुत सारे बच्चे गलती क्या करते हैं, आप लोग जो है सीबीएसई वाला जो होता है ना प्रैक्टिकल, वो लोग बना के सबमिट करते हो। टीचर अब सोच में पड़े जाते हैं ये प्रैक्टिकल कहाँ से आ गया NIOS के प्रैक्टिकल में, ठीक है। तो आपकी लैब मैनुअल होती है जिसके अकॉर्डिंग ये फाइल हमारे एक्सपर्ट टीचर्स जो है रेडी करवाते हैं और जिससे आपके मार्क्स फुल टू फुल आते हैं, ठीक है। प्रैक्टिकल फाइव, ठीक है। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। अनदर किसी भी सब्जेक्ट की अगर आप लोगों को प्रैक्टिकल फाइल चाहिए तो आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में अपनी क्लास, सब्जेक्ट और मीडियम बता दिया करें। उसके ऊपर जितनी जल्दी हो पाएगा हम लोग आप लोगों के लिए वीडियो लेकर के आते रहेंगे और आप लोग अपने टाइमली प्रैक्टिकल बना करके सबमिट कर पाओगे, ठीक है। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। जितनी भी स्क्रीनशॉट है आप लोग जल्दी जल्दी ले लेना, नहीं तो वीडियो जो है काफ़ी लेंदी हो जाएगी, तो फिर आप लोगों के लिए भी दिक्कत होगी, ठीक है। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है बोलते हैं कि मैम हमें वीडियो से देख करके दिक्कत होती है प्रैक्टिकल को बनाने में, तो आप लोग Solved Practical की जो पीडीएफ होती है नॉमिनल चार्जेस पे करके ले सकते हो, ठीक है। प्रैक्टिकल नंबर सिक्स। और बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो स्टडी के साथ अपनी जॉब भी करते हैं, ठीक है, तो उन्हें टाइम नहीं मिल पाता कि वो इतनी टाइम दे करके अपने प्रैक्टिकल फाइल को बना पाएँ। तो आप लोग Handwritten Practical चाहो तो वो भी ऑर्डर करके मंगवा सकते हो। आपके दिए गए एड्रेस पे ये फाइल जो है डिलीवर होती है, ठीक है। और आपको सिर्फ जाके स्टडी सेंटर पे सबमिट करना है, वहाँ पे किस तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं वो सारी चीज़ें हम लोग आपको बता देते हैं, जिससे कि आप लोग प्रिपेयर रहते हो, ठीक है, और आपको दिक्कत परेशानी नहीं होती है, ठीक है। इसका भी स्क्रीनशॉट आप लोग जल्दी से लो ताकि प्रिंट आउट निकलवाने में आप लोगों को दिक्कत नहीं हो, ठीक है। इसके लिए आप लोगों को जो कॉन्टैक्ट नंबर है हम लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे देंगे, वीडियो के एंड में भी मैं आप लोगों को वो नंबर प्रोवाइड कर दूंगी, जिससे कि आप लोग हमसे कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अब प्रैक्टिकल नंबर सेवन, बोल्ट वाली चीज़ें ब्लैक पेन यूज़ करना है, विदाउट बोल्ट वाली चीज़ों के लिए आप लोगों को ब्लू पेन यूज़ करना है। गलती ना करें, नहीं तो आपकी फ़ाइल अच्छी नहीं बनेगी, तो टीचर्स आपके मार्क्स कट करेंगे, ठीक है। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। ब्लैक एंड ब्लू पेन ही सिर्फ आपको यूज़ करना है अपनी प्रैक्टिकल फाइल के लिए, ठीक है। अब जैसे कि बहुत सारे बच्चे जो हैं मतलब परेशान होते हैं, मैम फ्रंट पेज कैसे बनाना है, हमें नहीं मिल रहा, तो आप लोगों को जो है इस फ्रंट पेज की पीडीएफ जो है टेलीग्राम चैनल पे हम लोग आप लोगों को प्रोवाइड कर देंगे, जिससे कि आप लोग डाउनलोड करके और अपनी डिटेल्स को फिल करके अपने प्रैक्टिकल में ऐड कर सकते हो, ठीक है। स्क्रीनशॉट लो इसका जल्दी से। जब आप लोग यहाँ से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करके वहाँ पे जाते हो तो आपको वो जो है प्रैक्टिकल फ्रंट पेज आपको मिल जाता है डाउनलोड करने के लिए, और वहाँ से आप लोग अपनी डिटेल्स फिल करके फ्रंट पेज ऐड कर सकते हो, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ पे प्रैक्टिकल एट है, ठीक है, जैसे दिया है सेम एज इट इज़ आपको कॉपी कर लेना है, ठीक है ना। और कुछ भी करने की नीड आपको नहीं है। अनदर कोई डाउट रहता है कमेंट सेक्शन में आप लोग कमेंट कर सकते हो, पूछ सकते हो, उसका जो डाउट आपका रहेगा वो हम लोग क्लियर कर देंगे, ठीक है। और बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट है कि मैम हम क्या अपनी प्रैक्टिकल फ़ाइल को डेकोरेट कर सकते हैं। अगर आपके पास एक्स्ट्रा टाइम है तो आप लोग अपनी प्रैक्टिकल फ़ाइल को डेकोरेट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप सिंपल तरीके से भी अपनी फ़ाइल को बना करके लेके जाओगे तो भी आपके फुल टू फुल मार्क्स आएंगे, क्योंकि ये जितनी भी फाइल्स आपको दी जाती हैं NIOS एक्सपर्ट टीचर्स के थ्रू बनवाई जाती हैं, जिससे कि आपके फुल टू फुल मार्क्स आते हैं, ठीक है, जिससे कि आप इजीली बना पाओगे, ठीक है। और जैसे कि यहाँ पे अब प्रैक्टिकल नाइन, ठीक है, यहाँ पे जैसे कि बोल्ड करके चीज़ें लिखी हैं तो ब्लैक पेन यूज़ करना आपको, ठीक है। विदाउट बोल्ट वाली चीज़ों के लिए आप लोगों को ब्लू पेन यूज़ करना है, ठीक है ना। I hope इतनी जो इन्फॉर्मेशन आप लोगों को इस वीडियो में दी गई है, इसके अलावा और कोई डाउट आप लोगों के मन में नहीं होना चाहिए। अगर फिर भी है तो आप लोग कमेंट कर सकते हो, ठीक है। और भी सब्जेक्ट्स की जो प्लेलिस्ट है आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी सॉल्व प्रैक्टिकल की, ठीक है, जहाँ से आप लोग अपने प्रैक्टिकल बना सकते हो। अगर वहाँ पे आपके सब्जेक्ट अपलोडेड हैं तो अच्छी बात है, देख करके बना लें। अगर अपलोडेड नहीं है तो आप अपने क्लास, सब्जेक्ट और मीडियम हमें बता सकते हो, उसके ऊपर भी हम लोग जितनी जल्दी हो पाएगी आप लोगों के लिए हम लोग वीडियो लेकर के आएंगे, जिससे कि आप लोग अच्छे तरीके से अपने प्रैक्टिकल फाइल को बना के सबमिट कर सकते हो और फुल टू फुल मार्क्स लेकर के आ सकते हो, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ पे प्रैक्टिकल टेन है, ठीक है, यहाँ पे हमने आप लोगों को टोटली टेन प्रैक्टिकल्स दे दिए हैं, जिससे बनाना इनफ रहता है, इससे ज़्यादा बनाने की नीड आपको नहीं होती है, ठीक है। जैसे दिया है बस आपको कॉपी करना है अपनी प्रैक्टिकल फाइल में, ठीक है। और भी सब्जेक्ट्स की जो प्लेलिस्ट है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम लोग दे देंगे, वहाँ से आप लोग अपने सब्जेक्ट्स देख करके अपने प्रैक्टिकल बना सकते हो, ठीक है। इसका भी स्क्रीनशॉट आप लोग जल्दी से ले लो, ठीक है। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। अगर आप लोगों को लगता है कि हमारे चैनल से आपको बेनिफिट मिलता है तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और लाइक ज़रूर से किया करें, क्योंकि ऐसी ही वीडियोस आप लोगों के लिए हम लोग लाते रहते हैं।
इस वीडियो को बनाने में काफ़ी मेहनत हम लोगों की लगती है, तो आप लोग ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, ठीक है। और अगर आप लोग चाहते हो कि इस सॉल्व प्रैक्टिकल की पीडीएफ हमें मिल जाए तो भी आप ले सकते हो, नॉमिनल चार्जेस को पे करके। हैंड रिटन भी अगर आप लोग चाहते हो कि हमें ऑर्डर करवाना है तो भी आप करवा के मंगवा सकते हो दिए गए नंबर पे। Contact number 8250129920, ये H.K.Nios Information का कॉन्टैक्ट नंबर है, यहाँ से आप कॉन्टैक्ट करके ले सकते हो। टेलीग्राम चैनल, WhatsApp Channel की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ पे भी आप लोगों के लिए काफ़ी सारी अपडेट्स रहती हैं। और अगर आप लोगों को हमारे चैनल से हेल्प मिलती है, चैनल ज़रूर से सब्सक्राइब करके रखें। I hope आप लोगों के लिए वीडियोस हेल्पफुल रही होंगी, ठीक है।